जालोर में आज रीट की परिक्सा 16 केंद्रों पर आयूजित हो रही है कलेक्टर निसान जैन SP हरस्वतन अगरवाला लगातार परभावी मौनिटरिंग कर रहे हैं पुलीस पुरी तरह अलट है और नकल रोकताम को लेकर लगातार पुलीस मौनिटरिंग कर रहे हैं मेरे साथ खास बात्यूत के लिए कलेक्टर और SP दोनों मौजूद हैं मुनसे खास बात्यूत करते हैं किस तरह की व्यवस्था की गई है क्या का निर्देश दे गए अधिगारियों को व्यवस्था है पुरी तरह जिस तरह से बोर्ड का और सरकार का निर्देश है बिल्कुल उसी तरह से फूल प्रूफ व्यवस्था की जा रही है और सबी जगे टाइम से पेपर पहुचना, सबी जगे केंदरो पेंट्री होना, जैसे अभी पहली शिफ्ट चल रही है तो वो सुच अरूप से संपन हो रहा है और पुलीस और प्रशासन पुरी तरह मुस्ताइद है हर जगे, कई तरह की जूटी हैं इसमें, सबी जगे, सबी लोग हमारी पूरी टीम में वो काम कर रही है सर इसके साथ में नकल रोग्थाम को लेकर भी इस वार प्रशासन ने काफी गंबीरता दिखाई है, नेट भी बंद किया गया, किस तरीके के आगे नेट बंदी को लेकर निर्देश है अभी जो वर्तमान में जो आदेश है, संभागय युक्त महोदे के आँसे जो आदेश आया है, जालोल जिले में आट सुबे 6 बज़े से, शाम को 6 बज़े तक आज नेट बंद रहेगा पुलीस अलर्ट है पुरी तरह उसके साथ जो रोल है अलग अलगतर है कि जैसे सेंटर अबजरवर तो हमने जिले इस तरह अधिकारियों को सेंटर अबजरवर लगाया है के इन्रा दिख्षक के साथ इसके अलावा इंटरनल फ्लाइंग है हर चार्ण रूम पे एक केंद्रों पर जो अंतीम समय में कुछ अंशिक बदला हुए अब किस तरिके के पूरी तरह परिक्षार्टे को कुई प्रेशानी नियो उसको लेकर पूरा ध्यान का क्या है कल सुबह बोर्ड की वेबसाइट पर आ गया था चार केंद्र थे चारों ही जालोल जे लेके जिन में किसी टेक्निकल कारण की वजए से चारों में आपस में कुछ अब्भेलतियों का सेंटर बदलाव हुआ था तो वो उसके बाद हमने थोड़ा सा एक्स्टा एफ़र्ट करते हुए उन अब्भेलतियों से आयोग बोर्ड ने भी फोन पर उनको सूचित किया फिर भी दुबारा डाउंडरोड नहीं किया था उनने सूचना नहीं मिल पाई होगी तो वो हमारे पंचयाट समीती में जो राजीव गंदी सेवा के अंदर है उन्होंने व्यक्ति करता कि अपना एड्मिट कर लिया और अभी सभी लोग जो है सुचारों रूप से चारों अपने अ किस तरह की निर्देश देगे हैं जैसे कि पहले की तैयारियों में हमने जो संदिक व्यक्ति वो पुराने चलान शुदा है उनके लिस जारी कर दी थी उन पे चेकिंग की जा रहे थी और निगरानी अभी भी जारी है इसके साथ जो सूचना हमारे जो पुलिस कंट्रोल करके लगाए गए हैं सीनियर अधिकारी जो मेरे अधिनास्ते सभी राउंड पर हैं अलग-अलग सेंटर का दाइत्वान को दिया गया समय समय पर अपने मेजिस्ट्रेट के साथ जा करके वो चेकिंग भी कर रहे हैं और अभी तक जो एक्जाम है वो पुरे बैतरीन तरीके जोसी करते से शांती पुर चल रहा है टो पुलीस और परशासन पूरी तर अलग परे हैं और अलग के साथ मैं इस बार ये भी ध्यान रखा गया है कि प्रिक्षार्थियों और ये परकार की असुधा नहीं हो, बसों को लेकर वैवस्ता की बात हो या प्रिक्षार्थियों क प्रिक्षा के अंदर में प्रवेश की बारत हो तमाम में जिला परसासन ने गंबीरता के साथ में मोनिटरिंग की ताकि प्रिक्षार्थियों को किसी भी तरह की कोई असुईदा नहीं हो लुना राम फर्स्ट इंडिया नियूज जालोर